जी हाँ, टाइटल में आपने बिल्कुल सही सुना, ये smartphone टेक्नोलॉजी आपको सुन रही है और आज से ही नहीं, दस साल पहले से सुन रही है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और ये लीगली आपको सुन कैसे सकते हैं, ये चीज़ें काम कैसे करती हैं और आप इससे बच कैसे सकते हैं। इसकी शुरुआत दोस्तों 2011 से हो गई थी, जब Alexa, Cortana, Siri, Google Assistant ये सब मार्केट में आए थे और ये लगभग एक ही वक्त में आए थे, थोड़ा सा गैप था इनमें। टेक्नोलॉजी उस हिसाब से बन गई थी कि अब आपकी बात सुनकर जब आप उनका वेक वर्ड बोलेंगे, Alexa, Cortana, hey Google, Siri, उसके बाद जो भी आप बोलेंगे तो वो सुनेगा और जवाब देगा। दरअसल जब भी आप इनका वेक वर्ड बोलते हैं तो ये एक्टिवेट हो जाते हैं, लेकिन ये सुनने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब आप इसका नाम बोलते हो असिस्टेंट का, तो उसे कैसे पता होता है कि आपने उसका नाम बोला है। इसका मतलब कॉन्स्टेंटली उसके प्रति जो भी आवाज़ सिस्टम में डाली जा रही है वो कहीं ना कहीं उसे एनालाइज कर रही है। आपको ये बात मालूम होगा कि अगर कोई भी चीज़ हम किसी को कमांड दे रहे हैं, वो एनालाइज कर रहा है, तो एनालाइज वो तभी कर पाता है जब वो डेटा को एक्सेप्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कंप्यूटर में कोई भी एक कमांड देना चाहते हैं और आप देते भी हैं, तो अगर कोई सही कमांड है जिससे कुछ चीज़ हो, वो तभी होगी जब सारी कमांड वो एक्सेप्ट करे। तो मेरा कहने का ये मतलब है, आप जो भी बात कर रहे हो और आपके पास अगर कोई स्मार्ट स्पीकर है या आपके फ़ोन में असिस्टेंट डला हुआ है, चाहे सीरी हो चाहे गूगल असिस्टेंट हो, वो कॉन्स्टेंटली 24/7 आपको सुन रहा है। वो अलग बात है कि वो सिर्फ एक वेक वर्ड पे ही रिस्पॉन्ड करता है। तो यहाँ पर ये जो टेक्नोलॉजी है, smartphone आपको जो सुन रहा है, वो पहली यही चीज़ है कि आपकी डिमांड को पूरा करने के लिए अगर आपने कोई असिस्टेंट ऑन किया हुआ है या कुछ भी ऐसा लगाया हुआ है वॉइस कमांड वाला, तो कॉन्स्टेंटली आपका फ़ोन सुन रहा है। अब वो फ़ोन कंपनी और प्रोवाइडर पर डिपेंड करता है कि वो उस डेटा को कैसे प्रोसेस करेगा। तो जो पहली चीज़ है वो यही है। दूसरी कि आपको ट्रैक करने के लिए भी ये जानबूझकर भी आपको ट्रैक करते हैं ताकि आपका डेटा को कलेक्ट कर पाएं। यहाँ पर मैं किसी कंपनी का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन ये जितनी भी टेक्नोलॉजीज़ हैं ये सब कहीं ना कहीं इस चीज़ का फ़ायदा बहुत ज़्यादा उठाती थी। अब थोड़ा कम हो गया है, लेकिन अब भी उठाती हैं, क्योंकि लोग अब बहुत स्मार्ट हो चुके हैं। लोगों को पता है डेटा कैसे चुराया जाता है, डेटा कहाँ जाता है और डेटा का कितना बड़ा कारोबार होता है। दोस्तों, आगे आने वाला फ्यूचर डेटा का ही है। जिसके पास ज़्यादा डेटा होगा वो ज़्यादा पैसा कमा पाएगा, वो ज़्यादा प्रोडक्ट अच्छे से बेच पाएगा। और तीसरी जो चीज़ है दोस्तों वो ये है कि आपको टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट दिखाना। कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप घर में किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं और दूसरे ही पल आपको उसी चीज़ की एड्स आने लगी? मैं व्हाट्सएप पर चैट कर रहा था किसी चीज़ के बारे में, किसी प्रोडक्ट के बारे में, एक पर्टिकुलर जैकेट के बारे में, और मुझे जैकेट्स के ऐड आने लगे। मैं गोवा जाने की बात कर रहा था व्हाट्सएप पे, जो कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है, याद रखना इस चीज़ को। उसके बावजूद भी मुझे उस चीज़ के ऐड, उस गोवा पैकेज के एड्स आने लगे। ये सब कैसे हो रहा है? या तो हमारी आवाज़ सुनी जा रही है या हमारी कॉन्वर्सेशन सुनी जा रही है। दोनों ही केस में बड़े-बड़े टेक जायंट हैं, कोई तो इसमें एक रिस्पॉन्सिबल ज़रूर है। अब सवाल ये उठता है कि ये कंपनियां हमको लीगली सुन कैसे सकती हैं, क्योंकि आपको पता होगा एथिक्स ये कहते हैं कि आप किसी की जासूसी नहीं कर सकते। लेकिन आपने ध्यान दिया है, जब भी आप नया smartphone खरीदते हैं या कोई एप्लीकेशन डालते हैं या कोई भी सॉफ्टवेयर डालते हैं, तो आपसे टर्म्स एंड कंडीशन में एक बार टिक करा लिया जाता है। ये बहुत इरिटेटिंग लगता है लोगों को, क्योंकि जब से सॉफ्टवेयर आए हैं तब से ही आपको accept to terms and condition करना होता है।
ज़्यादातर ट्यूटोरियल्स में भी देखेंगे, लोगों को देखेंगे तो बस ये बोल देते हैं कि हाँ बस आपको टिक्स करके नेक्स्ट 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 करना होता है। सवाल ये उठता है कि जब ये इतना मैटर करते ही नहीं है तो फिर ये बार बार टिक क्यों कराते हैं और नेक्स्ट नेक्स्ट क्यों कराते हैं? आपने कई सारी वेबसाइट में लॉगिन करते वक्त, साइन अप करते वक्त, रजिस्टर करते वक्त देखा होगा कि वहाँ एक टिक मरवाते हैं। दोस्तों, जब भी आपसे रियल वर्ल्ड में कोई चीज़ साइन कराई जाती है, कोई कॉन्ट्रैक्ट कराया जाता है, तो आपसे पेपर साइन कराए जाते हैं। अब क्योंकि इंटरनेट पर आप जब कोई चीज़ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो तो वहाँ पर आपको पेपर भेज के आपके साइन नहीं लिए जा सकते, इसीलिए वहाँ पर डिजिटली आपका कंसेंट लिया जाता है। इसका मतलब है कि वो टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा होता है कि हम ज़रूरत पड़ने पे आपका डेटा भी कलेक्ट कर सकते हैं और आपकी जानकारी सब सुन भी सकते हैं और सब कुछ सुन सकते हैं। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग इतना समय नहीं निकालते और देखते भी नहीं है कि वहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि दिन में हम ऐसे पचासियों चीज़ें साइन कर देते हैं, नई नई एप्लीकेशन डाल देते हैं। तो लीगली ये आपको सुन सकते हैं और इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते। ये smartphone कंपनियां और ये जितनी भी इंटरनेट सर्विसेज हैं ये आपको इलीगल तरीके से भी सुन सकती हैं। ऐसी बहुत सारी smartphone कंपनियां हैं जिनके ऊपर आरोप है कि वो उसमें ब्लोटवेयर डाल के देती हैं, और चाइनीज़ सस्ते स्मार्टफोनों में तो ये बहुत ही कॉमन है कि आपको बहुत सारे ब्लोटवेयर देखने को मिलते हैं। इन ब्लोटवेयर में कभी-कभी रात को ये एक्टिव हो जाते हैं और आपकी सारी बातें सुनकर इनके ओरिजिन वाले देशों तक भेज देते हैं, जैसे कि चाइना। आपको पता होगा कि smartphone मार्केट चाइना डोमिनेटेड है। आप कोई भी smartphone इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं दावे के साथ कहता हूं या तो उसके पार्ट्स या पूरा का पूरा smartphone ही चाइना में डिजाइन किया गया होगा। या आपको मेड इन इंडिया या मेड इन रशिया या ऐसे सारे देशों में उन्हीं का देश का नाम लपेट के बेच दिया जाता है, ये बोलकर कि ये आपके देश में ही बना है, पर दरअसल वहाँ पर सिर्फ इनके पार्ट्स जोड़े जाते हैं, इनका सॉफ्टवेयर, इनके सारे हार्डवेयर कंपोनेंट्स, ये सभी चाइना से बन के आते हैं। तो इसमें आप ज़्यादा कुछ कंट्रोल नहीं कर सकते। यहाँ पर जो चीज़ आप कर सकते हैं वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़, जब कोई आप एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डालो तो उसकी परमिशन ज़रूर चेक करो। ऐसी बहुत सारी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस हैं जो काम कुछ करती हैं लेकिन परमिशन कुछ और मांगती हैं। जैसे अगर कोई वॉलपेपर की एप्लीकेशन है तो मुख्य तौर पर उसका काम यह होता है कि आपके फ़ोन में वॉलपेपर को बदले, लेकिन अगर वो माइक का परमिशन मांग रही है या आपके कैमरा का परमिशन मांग रही है तो ये एक थोड़ा सस्पिशियस चीज़ हो सकती है कि वॉलपेपर बदलने वाली एप्लीकेशन आपके माइक और कैमरा का एक्सेस क्यों मांग रही है। दूसरी चीज़ ये है, ये इलीगल तरीके से ऐसे भी सुनते हैं कि कई बार आप ऐसी एप्लीकेशन पहले से ही डाल के रखते हैं अपने फ़ोन में जो आपको कुछ काम की भी नहीं है, बोलते चलो ठीक है ये काम आएगी, मतलब ज़्यादा आप उसको इस्तेमाल करते भी नहीं हो। ये चीज़ आपका smartphone बहुत सही तरीके से डिटेक्ट कर लेता है और कुछ ऐसा उसमें कोड या ऐसी कुछ चीज़ डाल देता है कि वही पड़ी हुई एप्लीकेशन बैकग्राउंड में एक ईविल का काम करने लगती है और बैकग्राउंड में सब कुछ सुनने लगती है। ये सारी चीज़ें बहुतायत में होती हैं। और ये भी आरोप लगा है कि बड़े-बड़े ऑपरेटिंग सिस्टम, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन आपको पता है मुख्य तौर पर कितने ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये सब मैं अंदर की बात बता रहा हूँ, ये सभी सुनते हैं।
आगे चलकर सभी को बड़ा बिजनेस करना है और डेटा पे ही बड़ा बिजनेस होगा, इसलिए मानो ना मानो आपकी सारी चीज़ें दोस्तों रिकॉर्ड हो रही हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या मुझे घबराने की ज़रूरत है? देखो, अगर आप चाइनीज smartphone ले रहे हो जिसमें पहले से ऐसी चीज़ डली जिसे आप हटा नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते, जितने भी बड़े बड़े सर्च इंजन है, जितनी बड़ी भी सर्विस है, उनसे आप बच नहीं सकते, क्योंकि मार्केट में इनके अलावा और कुछ है भी नहीं। तो क्या आपको डरने वाली बात है? दोस्तों, अगर आप कोई एक बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट नहीं हो या कोई एक पॉलिटिशियन नहीं हो तो ऐसा आपको कोई डरने वाली बात नहीं है। लेकिन मुझे दुख और दुख से ये कहना पड़ रहा है कि आप एक बहुत बड़ी भीड़ का शायद हिस्सा बन गए हैं जिनका डेटा कलेक्ट करके आगे ये कंपनियां अपने फ़ायदे के लिए काम करेंगी। आप वेबकैम पे टेप लगा सकते हो, माइक को ऑफ कर सकते हो, परमिशन ऑफ कर सकते हो, लेकिन आप इतने स्मार्ट बिल्कुल नहीं हो सकते। मैं एक नॉर्मल इंसान से बोल रहा हूँ कि इन बड़ी बड़ी कंपनियां, डेटा साइंटिस्ट और बड़े बड़े हैकर्स, प्रोग्रामर्स से आगे निकल सको। और हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं बच जाता है सिवाय इसके कि आप अपनी जानकारी कॉन्स्टेंटली स्मार्टफोन्स को देते रहें। मैं इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करना चाहता हूं, क्योंकि दोस्तों मैं यहां से हर सोल्यूशन बता सकता हूं, लेकिन वो हर एक इंसान तक इंसान तक इंप्लीमेंट ही नहीं हो सकता, क्योंकि हम कहीं ना कहीं इन सारी कंपनियों से घिरे हुए हैं जो कहीं ना कहीं हमारे डेटा को चुराती हैं। आपने देखा होगा, चाहे मेटा हो, facebook हो या जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, इनके जो सीईओ होते हैं वो आए दिन डेवलप्ड नेशन के कोर्ट रूम में बैठे हुए नजर आते हैं। अगर ये कंपनियां कुछ गलत नहीं करती हैं तो इनके सीईओ कोर्ट्स में आए दिन क्यों बैठे होते हैं? ये लॉ सूट क्लियर क्यों करते हैं? ये मुआवजा लोगों को क्यों देते हैं? मेटा हो या कोई भी कंपनी हो, कभी ना कभी उस पर लॉ सूट हुआ है डेटा लीक के प्रति या किसी भी चीज़ के प्रति। ये चीज़ें क्यों हो रही हैं? इन कंपनियों के पास इतना पैसा है कि ये हर केस को पैसा देकर बंद कर सकते हैं, लेकिन असली डिसीजन आपके पास है, आपको क्या करना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप उन्हें जागरूक कर पाएँ कि असल में इस दुनिया में क्या हो रहा है और smartphone आपको हर वक्त सुन रहा है।